Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री एजुकेशन। वेल 100% फ्री का क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये है कि आपको दो चैप्टर के बाद यहाँ पर किसी तरीके का कोई सब्सक्रिप्शन लेने के लिए नहीं कहा जाएगा। यहाँ पर आपको 100% syllabus 100% free of cost cover कराया जाता है। ओके, साथ ही साथ एग्जाम की प्रिपरेशन करवाई जाती है, उससे रिलेटेड एमसीक्यूज की सीरीज लाई जाती है और ये जो सब कुछ चीज़ें हैं, ये जो सारी चीज़ें हैं, ये सभी फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। वेल, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 6 का science सब्जेक्ट। लेकिन science की शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बाकी टीचर्स से इंट्रोड्यूस करा देना चाहती हूँ जो कि आपको मैथ्स, इंग्लिश, सोशल या हिंदी पढ़ाते हैं। वेल, इन सब का भी साथ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, तभी हम होंगे कामयाब हमारे एग्जाम्स में और हम बहुत अच्छे तरीके से जो भी नॉलेज है उसे गेन कर पाएंगे। चलिए, तो वेल, हमने शुरुआत कर दी थी चैप्टर नंबर 4 की, जिसका नाम था sorting materials into groups. Well, मैंने आपको बताया था कि हमारे आसपास कई तरीके के मटेरियल होते हैं। कुछ मटेरियल छूने में आपको सॉफ्ट लगते हैं, कुछ मटेरियल शाइनी होते हैं, कुछ मटेरियल की ऐसी क्वालिटी होती है कि हम उनको वियर कर सकते हैं। तो मैंने आपको समझाया था कि भाई ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं और हमारे आसपास कौन-कौन से तरीके का ऑब्जेक्ट है। ठीक है, अब ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, तो इस चीज़ को और बेहतर समझने के लिए, याद रखने के लिए कि अगर हमसे कहा जाए कि we have so many objects around us, तो आपके दिमाग में क्या-क्या चीज़ें क्लिक करना चाहिए, ये बातें आपको ध्यान रहे। उसके लिए हम शुरुआत करते हैं activity 1 की और Activity - 2 की। तो वेल, सबसे पहला है Activity 1। Activity 1 में आपको क्या करना है, आपको इस एक्टिविटी के थ्रू बहुत सारे तरीके के चीज़ें समझ में आएंगी कि अगर आपसे बोला जाए कि ऑब्जेक्ट्स बताइए आपके आसपास कौन-कौन से हैं, तो आप क्या बता सकते हैं। तो ये याद रखने के लिए और हमें ये चीज़ समझाने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो let us collect as many object as possible around us. अब हमें क्या करना है, हमारे आसपास जितने भी आ, आपको ऑब्जेक्ट्स दिख रहे हैं उन्हें आपको कलेक्ट करना है। ऑब्जेक्ट का मतलब जैसे कि आप जहाँ पर बैठे हुए हैं, फॉर एग्जाम्पल आप अपने स्टडी टेबल पर बैठे हुए हैं या अगर किसी रूम में बैठे हुए हैं, तो आपके आसपास कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं। तो जैसे मैंने अभी आपसे कहा स्टडी टेबल, तो स्टडी टेबल में आपको क्या-क्या ऑब्जेक्ट मिलेंगे, आपको मिलेगा पेंसिल, पेपर मिलेगा, प्लास्टिक स्केल मिल सकता है और आपके आसपास चेयर होगी। चेयर किस मटेरियल की हो सकती है, प्लास्टिक की भी हो सकती है, वुड की भी हो सकती है या मेटल की भी। लेकिन घरों में हम क्योंकि आ, हमारे घर में हमें आसानी से हम उसको एक जगह से दूसरी जगह पर उठा पाएँ तो हम मैक्सिमम टाइम प्लास्टिक या फिर वुड का यूज़ करते हैं। और क्या-क्या चीज़ें होंगी आपके आसपास, आपके आसपास हो सकता है कि कर्टन्स लगे हुए हों जो कि कॉटन मटेरियल के हो सकते हैं।
और अपन बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जो कि हम हमारे आसपास देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर ग्लास है, यूटेंसिल्स हैं, तो वो स्टील या एल्यूमिनियम का बना हुआ होगा। तो ये सभी वो सारे ऑब्जेक्ट्स हैं जो आपको आपके चारों तरफ देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, चलिए, so each of us could get some everyday objects from home and we could also collect some object from the classroom, okay, और फ्रॉम आउटसाइड द स्कूल. अब आप कुछ ऑब्जेक्ट्स, जैसे कि अभी तो क्लासरूम्स में आप नहीं होंगे, आप घर में होंगे, तो आप क्या कर सकते हैं कि अपने घर के बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स की एक लिस्ट बना लीजिए और साथ ही साथ उन ऑब्जेक्ट्स की आपको लिस्ट बनानी है जो कि आपको स्ट्रीट पर मिल जाएगी, मतलब कि क्लासरूम से बाहर की तरफ। जैसे कि क्लासरूम में आपको क्या क्या मिल जाएगा, chalk, pencil, notebook, rubber, duster, hammer, nail, soap, spoke of a wheel, bat, match box, salt, potato, है ना। तो बहुत सारी चीजें जो हैं वो आपको क्लासरूम ऑब्जेक्ट की तरह मिल जाएगी। तो हम ये क्यों कर रहे हैं, हम ये सारी चीजें क्यों कलेक्ट कर रहे हैं? सो, हमको क्या करना है, अभी हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। हमें क्योंकि पढ़ना क्या है, सॉर्टिंग ऑफ मटेरियल के बारे में पढ़ना। हमें पता होना चाहिए कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ मटेरियल कौन-कौन से होते हैं। हो सकता है कि किसी स्टूडेंट को पता हो, किसी को ना पता हो, लेकिन हमें क्योंकि हर टाइप के मटेरियल के बारे में जानना है तो हमें ज़रूरी है कि इस चीज़ को सॉर्ट करना और हमें ये देखना कि सबसे पहले तो हमारे आसपास किस तरीके के मटेरियल्स हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने आपको क्लासरूम का बताया, तो क्लासरूम में आपको क्या-क्या दिखता है, चॉक दिखता है, पेंसिल दिखता है, पिन्स होती है और बैकपैक होता है, नोटबुक्स होती है। अब ध्यान रखने वाली या समझने वाली चीज ये है कि जितने भी ऑब्जेक्ट्स हमने हमारे आसपास देखे हैं वो सभी एक दूसरे से थो-, थोड़े से डिफरेंट है। कैसे? जैसे कि पेंसिल हो गया, ठीक है, या फिर अगर अपन डेस्क की या चेयर की बात करें तो ये सभी किस मटेरियल से बने होते हैं, वुड से। और अगर मैं बात करूं, आ, सीजर की या फिर स्टेपलर की बात करूं, है ना, तो ये सारी चीजें जो है वो मेटल से मिलकर के बनी होती हैं। अब कुछ जो चीजें होती हैं वो आपके कॉम्बिनेशन से मिलकर के बनी होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने देखा होगा पेंसिल का शार्पनर, तो पेंसिल शार्पनर क्या होता है, किस किस तरीके के मटेरियल से बना होता है, प्लास्टिक से, और थोड़ा सा कंटेंट उसमें मेटल का होता है। इसी तरीके से पिंस, अपन आप देखते हैं पेपर पिंस जो होती हैं उसका ये जो नीचे वाला पोर्शन है ये तो आपका मेटल का बना हुआ होता है, ठीक है, लेकिन ये जो ऊपर वाला पोर्शन किससे बना हुआ होता है, ये बना होता है आपके प्लास्टिक का, है ना। दैट मीन्स कि कॉम्बिनेशन भी चलता है। तो आपको क्या करना है इस एक्टिविटी में, बेसिकली हमें एक इस तरीके का चार्ट प्रिपेयर करना है जिसमें आपको ऑब्जेक्ट्स, अ, लिखना है और वो किस ऑब्जेक्ट से बने होते हैं ये आइडेंटिफाई करना है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, आसपास के ऑब्जेक्ट्स को एक बार एनालिसिस कर लो। एनालिसिस मतलब से देख लो, समझ लो कि कौन सी चीज़ें हैं, क्या-क्या चीज़ों से बनी हुई हैं। जैसे कि हमने क्लासरूम ऑब्जेक्ट्स देखे, तो क्लासरूम ऑब्जेक्ट्स कौन-कौन से होते हैं, desk, chair, books, notebook, pencil case, backpack, backpack, Scissors, compass, pins, clips, pencils, coloured pencils, pencil sharpener, cello tapes, rubber, cutter and pens, calculator, staplers, right. अब ये सभी आपको कैसे लिखना है, आपको ये सब ध्यान में रखना है और फिर हमें उसे उस लिस्ट में उसे लिखना है, राइट। नेक्स्ट अपन चलते हैं। तो भाई कुछ ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं, we can also list object that we can think of but can not bring to the classroom. अब कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे आपको, आप ज़रूरी नहीं कि आप अपने आसपास के ऑब्जेक्ट्स लिखें, आप ऐसे ऑब्जेक्ट्स भी ले सकते हैं जो कि आपको क्लासरूम में ना मिल रहे हो। तो आसपास के ऑब्जेक्ट्स के बारे में सोचिए, जैसे कि wall, trees, doors, tractor, road. Separate all objects from this collection that are made from the paper और वुड। अब आप और एग्जाम्पल्स ले सकते हो, ऑब्जेक्ट्स तो ऑब्जेक्ट्स हैं, हम और किस चीज़ को ले सकते हैं, वॉल को ले सकते हो। आपने सोचा अभी तक ऑब्जेक्ट्स के बारे में कि वॉल भी एक ऑब्जेक्ट हो सकता है? तो हो सकता है, क्योंकि वो भी किसी ना किसी मटेरियल से मिलकर के बना हुआ है। सिमिलरली ट्रीज भी ऑब्जेक्ट हैं, डोर्स भी आपका ऑब्जेक्ट में आएगा, ट्रैक्टर, रोड, ये सभी क्या हैं, ये सभी ऑब्जेक्ट्स हैं क्योंकि किसी ना किसी मटेरियल से मिलकर के ये बनते हैं। फिर अब आपको क्या करना है, जब आप ये सारी चीज़ों को सोच लेंगे कि हमारे आसपास कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि आप पिक्चर में भी दिख रहे हैं, जैसे कि आप स्ट्रीट लाइट की बात करो या लैंप की बात करें, बेंचेस की बात करें, और हमारे पास जो डस्टबिन्स होते हैं या शेड होता है, इसके अलावा आपके घर में बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि कुछ वुड से बने होते हैं, कुछ मेटल से, और तो और किचन में मौजूद जो भी आपका सॉल्ट होता है, ये सभी भी आपके ऑब्जेक्ट्स के अंदर आएंगे। तो अब आपको क्या करना है इस एक्टिविटी में, one group has the object that are made from the paper और wood, while the other group has the object that are not made of this material. तो बेसिकली इसमें आपको क्या दिया गया है, आपको एक टेबल दिया हुआ है ऑब्जेक्ट्स का, ओके, जिसमें आपको मटेरियल दिए गए हैं और ऑब्जेक्ट बताए गए हैं कि कौन सा ऑब्जेक्ट किस टाइप के मटेरियल से मिलकर के बना हुआ है। तो आपने भी जितनी भी सारी चीज़ें सोची है आप उसे इस लिस्ट में लिख सकते हैं। Similarly we could separate the things that are used for preparing food, और साथ ही साथ जैसा मैंने आपसे कहा कि आप अपने किचन के सामानों को भी, किचन के ऑब्जेक्ट्स को भी जो कि आप कुकिंग में यूज़ करते हैं उन्हें भी इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे कि सॉल्ट, पेपर, ये सभी आपके ऑब्जेक्ट्स में ही आ जाएंगे। Let us do, uh, let us be a little more systematic. List all object collect in table 4.1. Try to identify the material that each one is made of. अब आपको क्या करना है, जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको टेबल बनाना है जो कि आपकी NCERT बुक के activity 1 में दिया हुआ है। तो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं कि किस तरह से सॉल्व करेंगे। जैसे कि देखिए, सबसे पहला ऑब्जेक्ट हमने किचन से ले लिया जो कि था प्लेट, राइट। प्लेट किससे बनी हुई है? हो सकती है स्टील से, ग्लास से या प्लास्टिक से। अब आपके घर में हो सकता है किसी के घर प्लास्टिक की प्लेट्स हों, किसी के यहाँ स्टील की हो सकती है, किसी के यहाँ ग्लास की, और भी दूसरे मटेरियल हो सकते हैं। कहीं कहीं पर आप देखोगे तो आपको ये जो थाली है या प्लेट है वो वुड की भी बनी हुई दिख सकती है। किसकी दिखेगी? वुड की। सिमिलरली पैन, किसका होता है? या तो प्लास्टिक का होता है या मेटल का होता है, या इन दोनों के कॉम्बिनेशन का हो सकता है। अब और कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं? तो भाई अगर मैं बात करूं शूज़ की, है ना, जो आप शूज़ पहनते हैं तो वो शूज़ किस किस के बने होते हैं? तो भाई ये जो शूज़ है ये लेदर का भी बना हो सकता है और आपके रबर के भी ये बन सकते हैं। क्लियर है? और इसके अलावा अगर हम बात करें शूज़ के अलावा और बहुत सारी चीज़ें अपन ने देखी थी, तो हम देख सकते हैं चेयर। चेयर अगेन किस किस की बनी हो सकती है? अगर आप बाहर पार्क वगैरह में जाएंगे तो आपको किसी मेटल की मिलेगी, या फिर अगर बस स्टॉप्स पर आप देखते हो तो मेटल की रहती है, या फिर इसके अलावा प्लास्टिक का यूज़ किया जाता है। ठीक है, प्लास्टिक के अलावा हम किसका यूज़ करते हैं? तो वुड का यूज़ कर सकते हैं चेयर के लिए, जो आपके घर में स्टडी टेबल में होती है। इसी तरीके से हम बहुत सारे ऑप्शंस लिख करके बता सकते हैं ऑब्जेक्ट्स के कि कौन सी चीज़ किससे बनी हुई हो सकती है। ठीक है, चलिए तो यहाँ तक तो हमने ये समझ लिया कि भाई ऑब्जेक्ट किस चीज़ों से बना हुआ है। अब हमें नेक्स्ट उसमें क्या करना है, नेक्स्ट एक्टिविटी 2 जब हम स्टार्ट करेंगे तो उसमें हम आपको आपको मटेरियल बताएंगे और उस मटेरियल का आपको बताना है कि कहाँ कहाँ यूज़ किया जा सकता है। Okay, so it would be fun to make this a large table collecting the information about as many object as possible. तो भाई अभी हमने जो टेबल दिया था उसमें हमने सिर्फ चार चीज़ें इंक्लूड की, आप उस, आप उसमें बहुत सारी लंबी लिस्ट कर सकते हो, तो आपको भी मज़ा आएगा कि हाँ भाई आ, अगर मैं बात करूँ हमारे बेड की तो बेड किस मटेरियल से बना होता है, या फिर अगर हम पिलोज़ की बात करें तो ये जो पिलो है ये किससे बन सकता है, आपका रीडिंग लैम्प किससे बना हुआ है। तो ये सारे ऑब्जेक्ट जब आप लिखोगे तो आपको भी थोड़ा सा समझ में आएगी कि हाँ भाई ये कौन सी चीज़ है जो किस मटेरियल से बनी हुई है। So it may seem difficult to find out the material out of which some of these objects are made. In such case discuss with your friend, teachers और parent to identify the material. अब हो सकता है कि आपको कोई एक ऐसा मटेरियल हो जिसके बारे में ना पता हो कि भाई ये मटेरियल किसका है, तो आप अपने टीचर की या फ्रेंड की हेल्प ले सकते हैं और आप ये पूरा जो चार्ट हमने अभी बताया था आपको इसे और अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो। ठीक है, चलो अब अपन आ जाते हैं एक्टिविटी 2 में। सो टेबल 4.2 लिस्ट सम कॉमन मटेरियल्स। तो भाई टेबल 2 पॉइंट आपको मैं दिखा देती हूँ। तो इसमें कुछ कॉमन मटेरियल्स दिए हुए हैं, आपको ये बताना है कि इन सारे मटेरियल्स का यूज़ हम किस जगह पर करते हैं, क्या चीज़ बनाने में हम इसका यूज़ करते हैं। Okay, so you can also add more material in column 1। तो ये कॉलम 1 जो है इसमें आप बहुत सारे और भी मटेरियल ऐड कर सकते हो जो यहाँ पर एडेड ना हो। Okay, and now try and think of everyday object you know that are made mainly of these material and list them in a column 2। Well, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल से जितनी भी मैंने अभी आपको एक एक्टिविटी बताई थी कि आप अपने आसपास सारे ऑब्जेक्ट्स के बारे में सोचिए, तो वो इसीलिए मैं कह रही थी ताकि आप ये जो आपकी NCERT बुक में एक्टिविटी 2 दी गई है उसे बहुत अच्छी तरीके से सॉल्व कर पाए। चलिए, तो सबसे पहले तो हम वुड पेपर को तो हमें ऑलरेडी दिया हुआ है कि वुड से क्या-क्या बनी हो सकती है, चेयर, टेबल, प्लग, Bull clock cart and its wheels. इसके अलावा पेपर किसके यूज़ से आप बुक्स बनाते हैं, notebooks, newspaper, toy, calendars, ये सब पेपर से बनता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें लेदर की, तो लेदर आपका जो है उससे हम क्या-क्या बना सकते हैं। तो बेसिकली लेदर जो है उससे आप बना सकते हैं बैग, ठीक है। बैग के अलावा आप लेदर के यूज़ से शूज़ बना सकते हैं, ठीक है। और लेदर से क्या बन सकता है, आपके कवर जो होते हैं वो भी लेदर का होता है, ठीक। बेल्ट कभी-कभी आप ज-, जो जनरली बॉयज़ यूज़ करते हैं वो बेल्ट भी क्या होता है, वो भी लेदर का बना हुआ हो सकता है, ठीक। इसी तरीके से अगर अपन ये प्लास्टिक की बात करें, ठीक है, तो ये प्लास्टिक के मटेरियल से क्या-क्या चीज़ें बनी हुई हो सकती है। तो भाई प्लास्टिक जो है उसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे चेयर हो गया, ठीक है। चेयर के अलावा आपकी जो बॉटल्स होती हैं, ठीक है, चेयर, बॉटल्स, पेन्स, ठीक है, ये भी आपकी प्लास्टिक से बनी हुई हो सकती है। और उसके बाद कॉटन, तो कॉटन के आपके क्लोथ बनते हैं, ठीक है, और कॉटन का कारपेट बनता है। और कॉटन से क्या बन सकता है, कॉटन से भी हम बैग बनाते हैं, सॉक्स बनाते हैं, ठीक। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। ज़रूरी नहीं है कि इसमें जो चीज़ें दी हुई हैं वो आप उन्हीं को ही आ, बताएं, आप इसके अलावा और भी सारे ऑब्जेक्ट्स ले सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं मटेरियल, सो भाई आपके जो भी मेटल होता है, ठीक है, मेटल्स, तो ये मेटल से क्या-क्या चीज़ें बनी हुई होती है। अब मेटल में भी स्पेसिफिकली बहुत सारे तरीके के मेटल्स होते हैं। एल्यूमिनियम होता है, सिल्वर होता है, कॉपर होता है, गोल्ड होता है। तो ये मेटल को हम एक, एक कैटेगरी रख लेते हैं और इससे क्या-क्या बनते हैं, तो भाई आपके जो कॉइन्स हैं वो बनते हैं, ठीक है। इसके अलावा मेटल का यूज़ अपन जो हमारे इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं, ठीक है, इनको बनाने के लिए भी हम किसका यूज़ कर सकते हैं भाई, आपके जो मेटल्स हैं उनका, क्योंकि उसके अंदर कॉपर वायर लगता है, ओके। तो इसके अलावा और कहाँ कहाँ यूज़ होता है भाई, आपके जो नेल्स हैं, है ना, जैसे हम उसमें आयरन का यूज़ करते हैं, ओके। तो बहुत सारी ऐसी सारी जगह है जहाँ पर हम मेटल का यूज़ करेंगे। अब मेटल का यूज़ ज़रूरी नहीं कि हम सिर्फ इन्हीं सारी चीज़ों में करें, हम इसका यूज़ कॉम्बिनेशन में भी कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था अभी शार्पनर का एग्जाम्पल, आप यहाँ पर इस शार्पनर को ध्यान से देखिए तो ये जो शार्पनर है इसका आपने देखा होगा जहाँ से आप उस पेंसिल को शार्प करते हैं वो पोर्शन उसका मेटल का होता है और बाकी का जो पोर्शन है वो उसका प्लास्टिक का होता है, ओके। तो भाई हम इस लिस्ट को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो भाई इस लिस्ट से क्या समझ में आ रहा है, इस वाली एक्टिविटी जो है, ये जो आपकी एक्टिविटी है इस, ये वाली, तो इसमें आपको क्या समझ में आ रहा है, तो हमें ये समझ में आ रहा है कि हमारे आसपास मटेरियल ही मटेरियल है और एक मटेरियल से हम बहुत सारी चीज़ों को बना सकते हैं, ओके। तो अब हमें ये जानना है कि ये जो मटेरियल है इन्हें हमने क्यों ग्रुप्स में बांटा हुआ है, या फिर इन मटेरियल जैसे कुछ मटेरियल है जिनसे हम सिर्फ एक पर्टिकुलर टाइप की चीज़ बनाते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे जो क्लोथ्स हैं वो एक मटेरियल है, तो आप उससे क्या-क्या चीज़ें बनाते हो? आप उससे कर्टन्स बना सकते हो, आप उससे कारपेट और अपने पहनने के जितने भी कपड़े हैं वो आप बना सकते हैं। क्या आप कॉटन से या क्या आप कपड़े के मटेरियल से, क्लोथ मटेरियल से चेयर बना सकते हैं? नहीं, क्योंकि उसकी इतनी स्ट्रेंथ नहीं रहेगी और आप बैठोगे तो वो आप गिर जाओगे। क्लियर है? इसी तरीके से आप प्लास्टिक का यूज़ जो है बॉटल्स बनाने में तो करते हो, लेकिन क्या आप उसे पहन सकते हो? जी नहीं, क्योंकि वो उस, उसकी प्रॉपर्टीज़ वैसी नहीं है। तो अब हम आगे इस चैप्टर में यही पढ़ेंगे कि इन सब की प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होती है और उन्हीं प्रॉपर्टी के कारण हम इन्हें अलग-अलग जगह पर यूज़ करते हैं। Clear? So what do we find from these table? First, we grouped object in many different way. We then found that object around us made of the different material. तो इस एक्टिविटी में आपको क्या बताया गया? तो इस एक्टिविटी से आपने क्या-क्या सीखा? आपने ये देखा कि आपके आसपास डिफरेंट टाइप ऑफ मटेरियल्स हैं, बहुत सारे तरीके के मटेरियल्स हैं और एक ही तरीके के मटेरियल को आप अलग-अलग जगह यूज करते हो। तो at times an object is made up of a single material and object could also be made of many materials. तो जैसा मैंने आपको समझाया था कि कोई एक ऑब्जेक्ट जो है वो एक मटेरियल से भी बन सकता है या फिर कई ऑब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो कि कॉम्बिनेशन ऑफ ऑब्जेक्ट से मिलकर के बने होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं इस चीज़ का, तो इसका एग्जाम्पल क्या है? वेल, इसका एग्जाम्पल है again electric wire. Electric wire अब आपने देखा होगा, है ना। अब आप जो आयरन करते हैं, जो अपन इलेक्ट्रिक प्रेस अपने पास होती है, तो भाई ये जो इलेक्ट्रिक प्रेस में जो वायर लगा होता है, ठीक है, ये वायर किसका होता है? तो ऊपर से तो आप देखोगे कि उसके ऊपर ऐसी प्लास्टिक दिखती है आपको, है ना, प्लास्टिक का वायर दिखता है। ये मैं आपको थोड़ा ऐसे समझाने के लिए बना रही हूँ। और अंदर की तरफ आप देखोगे ना तो अंदर उसके अंदर होते हैं कॉपर के वायर्स। किसके वायर्स होते हैं? कॉपर वायर। मतलब बाहर से तो वो प्लास्टिक का होता है, ठीक है, लेकिन अंदर क्या होता है? अंदर उसमें मौजूद होता है कॉपर वायर, है ना। इसका मतलब कि कोई भी चीज़ जो है वो एक ही टाइप के मटेरियल से नहीं बनी होती है। हो सकता है कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारे डिफरेंट टाइप ऑफ मटेरियल से बनी हुई हो, जैसे कि हमने एक एग्जांपल देखा इलेक्ट्रिक वायर। अब कुछ ऐसे आइटम्स होते हैं जो कि एक सिंगल मटेरियल से बने होते हैं, तो उसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? तो भाई आपके क्लोथ हो सकते हैं, या फिर आपकी जो चेयर होती है जो या तो वुड की होगी, है ना, या फिर वो किस किसकी हो सकती है, मेटल की हो सकती है, या फिर वो प्लास्टिक की हो सकती है। तो मतलब एक टाइप का मटेरियल की भी चीज़ें होती हैं और आपके दो कॉम्बिनेशन से भी बनी वाली से भी तैयार मटेरियल भी हो सकता है। क्लियर है? चलिए So and then again one material could be used for making many different objects. अब अपन एक चीज़ बोलें कि एक टाइप का जो मटेरियल है, एक टाइप का जो ऑब्जेक्ट है, वो अलग-अलग मटेरियल से मिलकर के बन सकता है, या हम ये भी कह सकते हैं कि एक ही मटेरियल को हम बहुत सारी चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं। Okay, so one material could be used for making many different objects. So what decided which material should be used for making any given object? It seems that we that we need to know more about different materials. तो अब किस चीज़ से पता चलता है what decides which material should be used for making any given object? तो ये किस चीज़ से पता चलता है कि किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को अगर आपको बनाना है तो आप उसमें यही तरीके का या एक स्पेसिफिक तरीके का ही मटेरियल यूज़ करो। तो उसके लिए क्या जानना ज़रूरी है? तो उसके लिए जानना ज़रूरी है प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल, जैसा मैं आपको बता रही हूँ। ओके, जैसे आप बहुत सारे नए नए इन्वेंशंस होते जाते हैं। ओके, पहले अब आपने देखा होगा कि रोड्स जो होती थी वो जनरली आपको किसकी रहती थी? डामर की। ठीक है, अब आप क्या होने लगा है, कंक्रीट की रोड्स बनना शुरू हो गई है, सीमेंटेड रोड्स बनना शुरू हो गई है। तो मतलब क्या देखा गया होगा, ये देखा गया होगा कि जो हमारी नॉर्मल हम लोग जो ब्लैक डामर जो यूज़ करते हैं रोड्स को बनाने में, तो वो इतनी ज़्यादा उसकी स्ट्रेंथ अच्छी नहीं थी, तो फिर हमने कंक्रीट को लिया और उसमें सीमेंट को यूज़ किया, तो मतलब क्या हुआ कि इसकी स्ट्रेंथ बढ़ गई। तो हमें ये सब चीज़ें कैसे पता चली कि आप इस जगह पर, इस मटेरियल की जगह पर आप इस मटेरियल को यूज़ कर सकते हो, तो हमें यह ऐसे पता चला कि हमने देखी उसकी प्रॉपर्टीज़, है ना। हम बहुत सारे मटेरियल को टेस्ट करते हैं, उसकी प्रॉपर्टी निकालते हैं। अब प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होती है तो वो मैं अभी आपको आगे समझाऊंगी। क्लियर है? तो वो प्रॉपर्टी समझने के लिए आपको मेरा Next Video देखना पड़ेगा। उस video में मैं आपको ये समझाऊंगी कि भाई कौन सी चीज़ जो है वो आ, उनकी मतलब प्रॉपर्टीज़ को क्या कहा जाता है, अलग-अलग टाइप के मटेरियल्स की प्रॉपर्टी को आप क्या-क्या कह सकते हैं। ठीक है, तो वो अभी हम Next Video में कंटिन्यू करने वाले हैं। तब तक के लिए आपको इस चैप्टर को, ये जहाँ तक का टॉपिक अभी हमने कवर किया है उसे आप बिल्कुल रिवाइज कर लें। क्लियर है? और साथ ही साथ क्या करना है, अगर आपको पुराने चैप्टर्स देखना है तो वो भी आप देख सकते हैं Magnet Brains पर जाकर के। आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है, दैट इज class 6th। इसके बाद आपको चूज करना है फोल्डर बाय सुरभि तिवारी और उस पर जाना है, वॉच नाउ करना है। जैसे ही वॉच नाउ करेंगे तो आपको बहुत सारे चैप्टर्स दिख जाएंगे, उनके टॉपिक्स हैं, सब टॉपिक्स हैं, तो जो भी पढ़ना है ना उस पर जस्ट क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक video ओपन हो जाएगा। इस video को पूरा ज़रूर देखिए। जब आप पूरा video देखेंगे और आपको पसंद आए तो आप लाइक करिए, कमेंट करके हमें बताइए और चैनल को शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ जो कि किसी और क्लास में है, क्योंकि हमारे पास है 100% free classes from kindergarten to class 12। Also channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। अब हम मिलेंगे हमारे Next Video में, जो कि अब इंपॉर्टेंट video होने वाला है। इस चैप्टर का जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है वो आप इसी video से पढ़ोगे, Next Video से, तो वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट में। तब तक के लिए स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी और पढ़ते रहिए। Thank you so much.